छत्तीसगढ़ के बिलासपुर जिला के तखतपुरा थाना क्षेत्र में 30 अक्टूबर रविवार की सुबह एक शख्स आता है और बोलता है कि साहब, मैंने अपनी बीवी को मार दिया है। जैसे ही पुलिस को इस बारे में जानकारी मिलती है, पुलिस फौरन उस शख्स को हिरासत में लेती है और उस जगह पे पहुंचती है, मौका वारदात पे पहुंचती है जहां उसकी लाश पड़ी हुई थी महिला की। पुलिस महिला की लाश कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजती है और मामले की जांच में जुट जाती है। वो उस शख्स से पूछती है कि तुमने अपनी बीवी को क्यों मारा, तो बताता है कि जो मेरी बीवी थी, जिसका नाम निशा साहू है, जिसकी उम्र 32 साल है, उसका किसी शख्स के साथ नाजायज़ रिश्ता था और ये शख्स जो है उसको काफ़ी लंबे वक्त से था। उसके महिला के पति का नाम था जागेंद्र साहू, जिसकी उम्र है 38 साल, जो पहले बिलासपुर के सकरी इलाके में रह रहा था, मगर करीब डेढ़ महीने पहले ही वो तखतपुरा थाना क्षेत्र में आया था, जो उसका गांव था। पेशे से ये कारपेंटर था, ये कारपेंटर था और इसी से इसका घर चलता था। मगर सकरी इलाके में जब ये लोग रह रहे थे तो इसको जागेंद्र को शक था कि उसके पड़ोस में रहने वाले एक लड़के के साथ उसकी बीवी का नाजायज़ रिश्ता है, जिसको लेकर इन दोनों के बीच में आए दिन झगड़ा हुआ करता था। मगर करीब डेढ़ महीने पहले ही ये वापस अपने गांव तखतपुरा आ जाता है, अपनी तीन बेटियों और अपनी बीवी को लेकर। लेकिन डेढ़ महीने पहले आने के बाद भी इन दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े कम नहीं होते हैं। हालांकि ये सकरी इलाका जो था वो छोड़कर आ चुका था अपनी बीवी के साथ, मगर फिर भी इन दोनों के बीच में झगड़े चल रहे थे, क्योंकि पति को शक था कि उसकी बीवी का नाजायज़ रिश्ता है सकरी इलाके किसी लड़के से। 30 अक्टूबर की सुबह ये दोनों खेत में जाते हैं। वहाँ पर भी इन दोनों की इसी बात को लेकर बहसबाजी होती है और वो बहस इतनी बढ़ जाती है कि जागेंद्र जो है पास में रखी हुई कुल्हाड़ी को उठाता है और निशा के सर पर एक के बाद एक कई वार करता है, जिसकी उसकी मौके पर ही मौत हो जाती है। फिलहाल जगेंद्र जो है वो पुलिस की गिरफ्त में है। पुलिस ने इस पर अलग हत्या की धाराओं में मामला दर्ज किया है और अब जेल की सलाखों के पीछे है जगेंद्र। मगर सोचिए कि बाप जो है जगेंद्र वो जेल के अंदर है, माँ की मौत हो चुकी है, अब तीन लड़कियां बची हैं, उनकी ज़िंदगी अब कैसे कटेगी, उनके इस टाइम दिल में क्या चल रहा होगा कि उसके माँ बाप जो हैं, माँ दुनिया में नहीं है, बाप जेल में है। तो सोचिए उनका भविष्य अब कैसे अंधकार में गया है। इस पूरी कहानी के बारे में आपका क्या सोचना है, आपका क्या कहना है, मैं कमेंट करके ज़रूर बताएं।